तो फाइनली गाइस, जैसा कि आप सभी को पता होगा, पिछले रविवार यानी कि 12 नवंबर को दिवाली के खास मौके पर सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी बॉलीवुड के सुल्तान Salman khan की फिल्म Tiger 3, जिसने सिनेमाघरों में 10 दिन पूरे कंप्लीट कर लिए हैं और फिल्म को रिलीज हुई आज सिनेमाघरों में 11वां दिन चल रहा है। लेकिन दोस्तों फिल्म अभी भी Box Office पर तूफानी कमाई कर रही है। फिल्म के कलेक्शन में अभी तक हमें कोई भी गिरावट देखने को नहीं मिली है और बहुत सारे हेटर्स जो फिल्म Tiger 3 के पीछे पड़ गए थे और कह रहे थे कि ये फिल्म Box Office पर ज्यादा नहीं चलेगी, फिल्म Box Office पर फ्लॉप हो जाएगी। लेकिन दोस्तों उन लोगों के लिए मैं आपको बताता चलूं कि Tiger 3 ने अभी तक अपने पहले 10 दिनों में Box Office पर जो परफॉर्मेंस दिखाई है वो वाकई काबिले तारीफ और देखने लायक है, क्योंकि फिल्म Box Office पर सुपरहिट होती हुई हमें नजर आ रही है। लेकिन दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा Tiger 3 अपने पहले 10 दिनों में इंडिया के अंदर टोटल कितनी कमाई कर चुकी है, वहीं फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है और आज अपने 11वें दिन ये फिल्म कितनी कमाई करने वाली है और फिल्म का 11 दिनों का टोटल Box Office Collection कितना हो जाएगा, फिल्म का बजट कितना था, फिल्म Box Office पर हिट रही या फिर फ्लॉप। तो दोस्तों सारी बातें इस वीडियो में करेंगे, बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप बॉलीवुड के सुल्तान Salman khan को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर बात करें फिल्म Tiger 3 की तो मनीष शर्मा के डायरेक्शन में ये फिल्म बनी थी जो कि एक स्पाई यूनिवर्स की मूवी थी। स्पाई यूनिवर्स में इससे पहले शाहरुख खान की फिल्म पठान आपने देखी थी और पठान में जब से Tiger 3 की झलक देखी थी तभी से फैंस फिल्म Tiger 3 के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। और दोस्तों जैसे जैसे फिल्म Tiger 3 की रिलीज डेट नज़दीक आ रही थी, फिल्म की जो एक्साइटमेंट थी फिल्म Tiger 3 की फैंस के लिए वो बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही थी। और दोस्तों फैंस ने Tiger 3 का बहुत ज़्यादा इंतज़ार किया है, सालों से इंतज़ार किया है और यही वजह है कि आज फैंस जब Tiger 3 फिल्म को सिनेमाघरों में देख रहे हैं तो फिल्म की तारीफ़ें करते करते नहीं थक रहे। लेकिन कुछ हेटर्स ने कहा था कि शायद ये फिल्म Box Office पर फ्लॉप हो जाएगी क्योंकि फिल्म में उतनी जान है नहीं। लेकिन दोस्तों एक एक दिन आपको बताऊंगा कि Tiger 3 ने अपने पहले दिन यानी कि दिवाली के दिन से लेकर अभी तक Box Office पर कैसा परफॉर्म किया है, जिसे देखकर आप खुद ये कह सकते हैं कि हाँ वाकई ये फिल्म Box Office पर सुपरहिट हो चुकी है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि एक स्पाई यूनिवर्स की मूवी थी जो कि मनीष शर्मा के डायरेक्शन में बनी थी, जिसको प्रोड्यूस किया था आदित्य चोपड़ा ने। फिल्म में Salman khan, इमरान हाशमी, कटरीना कैफ अहम किरदारों में नजर आए थे, तो वहीं शाहरुख खान का स्पेशल कैमियो भी हमें इस फिल्म में देखने को मिला था। फिल्म का बजट 300 करोड़ रुपए से भी ज्यादा का था, क्योंकि 300 करोड़ रुपए फिल्म को बनाने में लगे थे, तो वहीं 25 करोड़ फिल्म के प्रमोशन में भी लगे थे। तो कुल मिला के फिल्म Tiger 3 का बजट 325 करोड़ रुपए था और फिल्म को Box Office पर हिट और सुपरहिट होने के लिए कम से कम 300 तीन सौ करोड़ रुपए से ज़्यादा की कमाई इंडिया से नेट करनी है, वहीं फिल्म का जो वर्ल्ड वाइड कलेक्शन होना चाहिए वो कम से कम 500 करोड़ रुपए से ऊपर का होना चाहिए और तभी ये फिल्म Box Office पर हिट हो सकती है। लेकिन फिलहाल Box Office पर जिस तरह से फिल्म परफॉर्म कर रही है, मुझे लगता है कि 500 करोड़ नहीं बल्कि उससे भी ऊपर ये फिल्म जाने वाली है। तो दोस्तों फिलहाल अगर मैं बात करूं फिल्म के अभी तक के Box Office Collection की, तो अपने पहले पहले दिन यानी कि दिवाली का दिन था, लोग इस दिन बिजी रहते हैं, त्यौहार मनाते हैं, लेकिन बावजूद इसके टाइगर 3 फिल्म ने अपने पहले दिन 44 करोड़ 50 लाख रुपए की रिकॉर्ड तोड़ कमाई करके सारी दुनिया को हिला के रख दिया था। और वहीं फिल्म ने पूरे वर्ल्ड में चौरानवे करोड़ रुपए की कमाई करके इतिहास रचा था, क्योंकि फिल्म का ओवरसीज कलेक्शन अपने पहले दिन का इकतालीस करोड़ पचास लाख रुपए का रहा था, जो कि बॉलीवुड की कोई भी फिल्म आज तक ऐसा नहीं कर पाई है। शाहरुख खान को हम बॉलीवुड का किंग मानते हैं और मानते हैं कि ओवरसीज में शाहरुख खान की फिल्में तगड़ा पैसा कमाती है। लेकिन दोस्तों Salman khan ने इस रिकॉर्ड को भी धाराशायी कर दिया था, क्योंकि टाइगर 3 वो फिल्म है बॉलीवुड की जिसने ओवरसीज से इकतालीस करोड़ इकतालीस करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई करके अब तक का सबसे बड़ा रिकॉर्ड बनाया था। दूसरे दिन सबकी नजरें थी, क्योंकि दिन था मंडे का और नजर थी कि चलो भाई पहला दिन तो दिवाली का था, लेकिन दूसरा दिन तो फिल्म Tiger 3 के लिए पूरी तरह से फ्री है। लेकिन दोस्तों फिल्म Tiger 3 ने इस दिन भी Box Office पर कोई भी कसर नहीं छोड़ी। अपने दूसरे दिन फिल्म ने उनसठ करोड़ रुपए की टोटल कमाई कर डाली, वो भी सिर्फ इंडिया से। और फिल्म का दो दिनों का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन एक सौ चौरासी करोड़ रुपए हो चुका था। उसके बाद आता है तीसरा दिन। फिल्म के कलेक्शन में हमें थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली। फिल्म ने कमाए चवालीस करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए। लेकिन दोस्तों चौथे दिन इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड का सेमीफाइनल मैच, लेकिन Tiger 3 फिल्म को जहां 30 करोड़ रुपए की कमाई करनी थी तो वहां फिल्म 21 करोड़ 25 लाख रुपए ही कर पाई। उसके बाद पंद्रह सोलह नवंबर को पांचवें दिन साउथ अफ्रीका वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का सेमीफाइनल मैच, लेकिन दोस्तों इस दिन भी Tiger 3 फिल्म ने Box Office पर कोई भी कसर नहीं छोड़ी। जहां फिल्म को 24 से 25 करोड़ रुपए कमाने थे, वहां ये फिल्म 18 करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए करने में कामयाब रही। छठवें दिन फिल्म के कलेक्शन में हमें हाँ थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली थी। तेरह करोड़ पच्चीस लाख रुपए इस फिल्म ने छठवें दिन कमाए थे। लेकिन दोस्तों सातवें दिन था फिल्म का पहला सैटरडे और फिल्म 18 करोड़ रुपए पूरे इंडिया से नेट करने में कामयाब रही थी। और फिल्म की जो सात दिनों की टोटल कमाई थी पूरे इंडिया के अंदर वो 220 करोड़ 25 लाख रुपए नेट हो चुकी थी। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में तीन सौ तिरपन करोड़ रुपए कमा चुकी थी। उसके बाद आठवां दिन यानी कि इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का फाइनल मैच और दिन था संडे का। Tiger 3 के लिए पूरी तरह से ये दिन फ्री था क्योंकि पूरी तरह से हॉलीडे था। लेकिन खास बात तो ये थी कि इस दिन इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का फाइनल मैच था, जहां पूरे हिंदुस्तान की जनता ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के फाइनल मैच में लगी हुई थी। तो वहां Tiger 3 फिल्म को कम से कम इस दिन, अगर इस दिन फाइनल ना होता तो कम से कम 20 करोड़ रुपए से ज़्यादा की कमाई करनी थी। लेकिन दोस्तों आठवें दिन यानी कि फाइनल वाले दिन Tiger 3 फिल्म ने कमाए सिर्फ और सिर्फ 10 करोड़ 50 लाख रुपए। नौवें दिन फिल्म का कलेक्शन रहा सात करोड़ पैंतीस लाख रुपए, क्योंकि फिल्म का दूसरा मंडे था। यहाँ फिल्म के कलेक्शन में काफ़ी भारी गिरावट हमें देखने को मिली और फिल्म की जो टोटल कमाई है 9 दिनों की ऑफिशियली वो 238 करोड़ 10 लाख रुपए इंडिया से नेट हो चुकी है। वहीं फिल्म का इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन 288 करोड़ रुपए हो चुका है। ओवरसीज से फिल्म ने कमा लिए है 100 करोड़ रुपए। जहां दोस्तों फाइनली 9 दिनों में Tiger 3 ओवरसीज से 100 करोड़ रुपए का कलेक्शन करने में कामयाब रही है, जो कि काफ़ी बड़ा रिकॉर्ड हम कह सकते हैं, जो कि शाहरुख खान की जवान ने किया, शाहरुख खान की पठान ने किया। अभी तक ये कारनामा गदर 2 भी नहीं कर पाई थी, लेकिन Tiger 3 साल 2023 की तीसरी फिल्म है जिसने 100 करोड़ रुपए ओवरसीज से कमाए हैं। तो फिल्म की जो 9 दिनों की टोटल वर्ल्ड वाइड कमाई है ऑफिशियली वो 388 करोड़ रुपए हो चुकी है। उसके बाद आता है 10वां दिन, फिल्म की कमाई रही सिर्फ 6 करोड़ रुपए की। और बात करूं मैं 11वें दिन यानी कि आज की, तो दोस्तों आज भी फिल्म पूरे इंडिया से लगभग 6 करोड़ रुपए कमा रही है। तो फिल्म की 11 दिनों की टोटल कमाई 248 करोड़ रुपए इंडिया से नेट हो रही है। तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में लगभग 412 करोड़ रुपए कमा रही है। हालांकि मैं कहूंगा कि फिल्म को 500 करोड़ रुपए की वर्ल्ड वाइड कमाई करनी है, लेकिन दोस्तों यहां पे अगर Tiger 3 ने ये हफ्ता पूरी तरह से इसी तरह से खींच लिया, 6 करोड़, 5 करोड़, 8 करोड़, 7 करोड़, तो मैं कहता हूं कि फिल्म को Box Office पर सुपर हिट होने से कोई नहीं रोक सकता है। लेकिन दोस्तों आपको क्या लगता है कि क्या film Tiger 3 Box Office पर फ्लॉप हो जाएगी या फिर ये सुपर हिट हो जाएगी? कमेंट में जरूर बताइएगा।